Hello and welcome to Study with Guruji. North East के पॉलिटिकल मैप के बाद North East के इंपॉर्टेंट Rivers को समझते हैं, जिसमें सिक्किम, arunachal Pradesh, Nagaland और असम के इंपॉर्टेंट Rivers को समझेंगे और ड्रेनेज पैटर्न ऑफ Bramhputra को समझते हैं, जो तिब्बत से ओरिजिनेट होके arunachal Pradesh से असम में एंटर करती है, फिर बांग्लादेश के होते हुए वो ड्रेन करती है बे ऑफ बंगाल में। इसको समझेंगे, इनके सारे Tributaries को समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जो तिब्बत प्लेट्यू है ये हायर एल्टीट्यूड पे है, इसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है। अब 10 to 15 million years ago India का इंडियन कॉन्टिनेंटल प्लेट और यूरेशियन कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट का कोलिजन हुआ था, जिससे तिब्बतन प्लेट और हिमालय फॉर्म हुए थे, ठीक है। तो ये हायर एल्टीट्यूड पे हैं, तो यहाँ से जो रिवर ओरिजिनेट होगी उसका जो डायरेक्शन होगा साउथ की तरफ यानी भारत में होगा, और उसका उस जब वो एंटर करेगी, मतलब भा, भारत में जब एंटर करेगी तो स्पीड भी ज़्यादा होगा, प्लस वो अपने साथ काफ़ी हैवी मात्रा में सेडिमेंट्स भी कैरी करके लेकर आती हैं। तो ये एक कॉन्सेप्ट है जिससे चीज़ें आसान होंगी आपको आ, आगे समझने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सिक्किम। सिक्किम की तीन इंपॉर्टेंट रिवर है, जिसमें तीस्ता सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है, जो नॉर्थ के सिक्किम से ओरिजिनेट होती है, वेस्ट बंगाल में एंटर करती है, फिर वो बांग्लादेश पे एंटर करती है, उसके बाद बे ऑफ बंगाल में ड्रेन होती है। तो सबसे लंबी और सबसे इम्पोर्टेंट रिवर है सिक्किम की, जो सिक्किम में ही ओरिजिनेट होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। फिर रंगीत और रंगपो, तो रंगीत मर्ज होती है वेस्ट बंगाल के बॉर्डर पे तीस्ता के साथ, ठीक है। वहीं पर त्रिवेणी एक टूरिस्ट स्पॉट है या फिर पिलग्रिमेज प्लेस आप कह सकते हैं, ये वो जगह फॉर्म होता है जब ये मर्ज होती है वेस्ट बंगाल के बॉर्डर पे, और वहीं वहीं पे आपका दार्जिलिंग भी है, ठीक है। और रंगपो ये ये भी मर्ज होती है तीस्ता से वेस्ट बंगाल के बॉर्डर पे ही, ठीक है। तो ये सिक्किम के इंपॉर्टेंट Rivers हो गए, इसको आप मैप में देख सकते हैं। तो ये आपका सिक्किम हुआ, और ये जो पोर्शन है ये वेस्ट बंगाल है, ये वाला पोर्शन वेस्ट बंगाल है। तो इसी के यहाँ पर बॉर्डर पे ये आ, मतलब मर्ज होती है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तो ये Bramhputra का, तो Bramhputra आंगशी ग्लेशियर तिब्बत से ओरिजिनेट होती है। यहाँ पर इसका नाम यारलंग शांगपो रहता है, ये एग्जाम में पूछा गया है। और ये flows eastward parallel to Himalaya. देखिए इसको समझते हैं, एक एक मैप के थ्रू इस चीज़ को समझते हैं। यहाँ पर ये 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 तिब्बतन का प्लेटू यहीं से ये निकलती है Bramhputra, और ये पैरेलल चलती है हिमालय के, और फिर ये यहाँ पे यू टर्न लेती है। नामचा बारवा एक जगह है, नामचा बारवा से ये यू टर्न लेगी, फिर arunanchal Pradesh से होते हुए ये फिर असम में ये एंटर करेगी। इसको आप स्क्रीनशॉट लेके समझ लें या फिर पॉज करके इसको देख लें। ये सारे इंपॉर्टेंट रिवर्स यहीं पर ये, ये मिलती है। जैसे तेजपुर में, तेजपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ मिलती है, सुबनसिरी है, Lohit है। तो इसको देखेंगे हम, हम यहाँ पर टेबल के फॉर्म से इस, इस चीज़ को देखते हैं, ठीक है। तो हिमालय से ये यू टर्न लेती है, आ, मतलब नामचा बारवा से यू टर्न लेती है, arunanchal Pradesh में एंटर करती है, फिर आसाम, असम के रास्ते ये बांग्लादेश में एंटर करके बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद के हम देखते हैं सारे इंपॉर्टेंट Tributaries को। तो सुबनसिरी, ये सुबनसिरी तिब्बत में ओरिजिनेट होती है, तिब्बत से होते हुए arunanchal Pradesh से, arunanchal Pradesh में जो लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे Bramhputra को ज्वाइन कर लेती है। तो सुबनसिरी ज्वाइन करती है Bramhputra को arunanchal Pradesh में, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर एक कामेंग रिवर है। अब कामेंग रिवर ये इंडो तिब्बतन बॉर्डर जो है, इंडो तिब्बतन बॉर्डर, वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है। आंध्र प्रदेश, सॉरी arunanchal Pradesh से होते हुए सोनीपत, सोनित, सोनितपुर जो डिस्ट्रिक्ट है असम का, वहीं पर ये ज्वाइन करती है Bramhputra से। तो ये एग्जाम में पूछा गया, ये डिस्ट्रिक्ट भी पूछा गया, सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम में ये Bramhputra को ज्वाइन करती है कामेंग रिवर, ठीक है। यही मतलब कि तेजपुर ये डिस्ट्रिक्ट भी है, जो तेजपुर को आप ऐसे करंट से रिलेट करेंगे तो तेजपुर का लीची को अभी जीआई टैग मिला है 2020 में, तो ठीक है। फिर एक बेकी रिवर है, ये भूटान से ओरिजिनेट होती है। अब भूटान को आप यहाँ पर देख लें, ये, ये आपका भूटान हुआ यहाँ पर। अब यहीं से ये ओरिजिनेट होगी और उसके बाद से भूटान से ओरिजिनेट होती है, अब Bramhputra को ज्वाइन करती है आसाम में, ठीक है। फिर एक मानस रिवर है जो साउथ भूटान से ओरिजिनेट होती है, अब Bramhputra को ज्वाइन करती है आसाम में। देखिए जितने भी रिवर्स हैं यहाँ पर, इस, इसमें arunanchal Pradesh का रिवर्स हो, Nagaland का रिवर्स हो, मणिपुर का रिवर्स हो, जितने भी रिवर्स हैं सब आसाम में ही ज्वाइन करते हैं। मतलब most of the rivers join Brahmaputra in Assam, क्योंकि असम जो एरिया है वो पूरा प्लेन एरिया है और ये सब एल्टीट्यूड पे हैं, हायर एल्टीट्यूड पे, तो यहाँ से जो रिवर्स मतलब ओरिजिनेट होती हैं सब, उसके बाद से ये प्लेन एरिया में ही Bramhputra पे ज्वाइन करती हैं। यही कारण है कि जो आ, आप सुनते हैं फ्लड आया है, मतलब असम में हमेशा हर साल फ्लड आता है, तो यही एक कारण रहता है क्योंकि जो जितने भी रिवर्स हैं ये सब Bramhputra में ही आके मिलते हैं आसाम में, ठीक है। उसके बाद एक संकोश रिवर है, ये भी भूटान से ओरिजिनेट होता है और असम और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर, या ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया है। असम और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर ये बनाता है, फिर ज्वाइन करता है Bramhputra को इन आसाम में, आसाम में ही ज्वाइन करेगा। लेकिन संकोश ये आसाम और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर, बॉर्डर पे ये कुछ देर तक मतलब बॉर्डर पे ये मतलब रन करेगा ये रिवर, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। उसके बाद से अब arunanchal Pradesh के रिवर को देखेंगे तो इसके पहले जो arunanchal Pradesh का रिवर है ये, आ, shubansiri, तो ये तो आप shubansiri और कामेंग ये arunanchal Pradesh के ही रिवर्स हैं, तो उसको हम छोड़ देते हैं। दिबांग को देखते हैं। दिबांग जो इंडो चाइना बॉर्डर पे मतलब बॉर्डर से ओरिजिनेट होता है, फिर आसाम में ये ज्वाइन कर लेता है ब्र-, Bramhputra को, मतलब इंटर करता है आपका, अम, arunachal Pradesh होते हुए और ये ज्वाइन करता है Bramhputra को आसाम में ही, ठीक। Lohit एक तिब्बत, तिब्बत से ओरिजिनेट होता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Lohit के बारे में पूछा गया है, सबसे इंपॉर्टेंट Tributaries में से एक है, आ, आ, Bramhputra की। तो Lohit जो तिब्बत से ओरिजिनेट होता है ये भी पूछा गया है, फिर आसाम में ये ज्वाइन करता है Bramhputra को। Nagaland की बात करेंगे तो धनसिरी ये सबसे इम्पोर्टेंट नहीं, धनसिरी, दोयांग और मेलक ये तीन जो इम्पोर्टेंट Rivers हैं, इसमें दोयांग ये सबसे इम्पोर्टेंट Rivers है Nagaland, Nagaland के लिए, ठीक है। धनसिरी ये सबसे लंबी रिवर है, लाइसेंग पीक से ये ओरिजिनेट होती है और ये आसाम को ज्वाइन करती है, ब्रह्म, अ, आसाम में ज्वाइन करती है Bramhputra को। दोयांग ये मर्ज हो जाती है धनसिरी की, तो ये पूछा गया, पूछा गया क्वेश्चन है कि, अ, दोयांग मतलब किस रिवर से, अ, किस रिवर के ट्रिब्यूटरी है, तो धनसिरी की है। एक मेलक है, ये भी Bramhputra को ज्वाइन करती है आसाम में ही, तो सारे असम में ही ज्वाइन करते हैं जितने भी Rivers हैं। उसके बाद मणिपुर के भी मणिपुरी, मणिपुर रिवर है और भी कुछ इंपॉर्टेंट Rivers हैं, ये भी ज्वाइन करते हैं असम में ही। तो ये हमारा सारे इंपॉर्टेंस Rivers को हमने, हमने कवर कर लिया। इस मैप पे आप थोड़ा और इस मैप को जूम करके आप देख सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेके आप इसे, इसे देख लेंगे। और ये हमने इस वाले मैप से हमने पिछला वीडियो North East के इंपॉर्टेंट स्टेट्स और जो बॉर्डर शेयर होते हैं, इंटरनेशनल बॉर्डर और स्टेट के बॉर्डर शेयर होते हैं, जिसमें पांच पांच जो इंटरनेशनल कंट्री है, नेपाल, भूटान, चाइना, बांग्लादेश, म्यांमार, इसको हमने अच्छे से, अच्छे से कवर किया था। तो यही हमारा वीडियो समाप्त होता है। I hope you like this video and please support this channel if you like this initiative and, uh, subscribe for this channel for more such updates. Thank you, thank you so much. Have a nice day. Thank you.